So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IOC की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। Indian Oil Corporation की अगर बात करें तो 167 रुपीज़ के अराउंड स्टॉक जो है हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। कल की ही तरह आज भी गिरावट रही है। यहाँ पर रशिया की ओर से जो डिसीजन लिया गया उसका काफ़ी हद तक बुरा इम्पैक्ट इसके ऊपर पड़ा है। तो रशिया की ओर से अगर आप देखोगे तो रशिया ने यहाँ पर पेट्रोल के एक्सपोर्ट पे छः महीने के लिए यहाँ पर बैन लगा दिया है, जिसकी वजह से कल के दिन भी IOC और HPCL three percent down रहे हैं और आज भी हमें ये डाउन जाते हुए नजर आया। तो आज बड़ी गिरावट रही है। और वही अगर देखें, India has been one of Russia's biggest buyer twenty twenty three. तो इंडिया अगर देखा जाए तो रशिया का यहाँ पर ऑयल के मामले में एक बिगेस्ट बायर रहा है क्रूड के मामले में। और वही अगर देखें रशिया जो है इंडिया का लार्जेस्ट ऑयल सप्लायर रहा है 2023 में। तो ये काफ़ी बड़े नंबर्स हैं और काफ़ी टाइम बाद ये नंबर्स सामने आए। और वही अगर देखें इसके बावजूद यहाँ पर इतने बड़े लेवल पे जो ऑयल का ट्रेड यहाँ पर होता था, इसके बावजूद यहाँ पर छः महीने के लिए यहाँ पर जो एक्सपोर्ट है उसके ऊपर बैन लगा दिया है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए जो रशिया है, रशिया की ओर से जो स्पोक ह्यूमन है उनकी ओर से जो डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर है अलेक्जेंडर नोवाक, तो उनकी ओर से ये यहाँ पर आरबीसी को कहा गया, तो एक बड़ी न्यूज़ है। तो इसका सीधा सीधा इम्पैक्ट स्टॉक के ऊपर पड़ा। उसके बाद यहाँ पर यूएस से भी एक न्यूज़ आ रही है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ऑयल जो है पूरे वर्ल्ड के वन परसेंट के यहाँ पर यहाँ पर गिरे हैं। फेड की ओर से जो cautions and stocks build offset OPEC expectations यहाँ पर आया है, जिसकी वजह से यहाँ पर गिरावट रही और कुछ यहाँ पर इंटरेस्ट रेट्स पे भी कट्स लगाए गए, जिसकी वजह से भी इस पे काफ़ी हद तक बुरा इम्पैक्ट पड़ा है। तो इन सब चीज़ों की वजह से अगर देखें तो यहाँ पर जो क्रूड सेक्टर है उसमें काफ़ी बड़े उतार चढ़ाव हमें देखने को मिल रहे हैं। कल के दिन अगर देखें चाइना का मार्केट है वो भी डाउन गया, आज भी डाउन है और इंडियन मार्केट भी डाउन रहा। तो इन सब चीज़ों की वजह से यहाँ पर बड़ी गिरावटें हमें देखने को मिल रही है।
और वही अगर आप देखोगे तो लास्ट फाइव डेज़ में भी एक बड़े फॉल देखने को मिले हैं। लास्ट फाइव डेज़ की अगर बात करें तो नाइन पॉइंट सेवेंटी रुपीज़ के अराउंड राउंड गिर गया है five point forty nine percent के बिहाफ पर। एक महीने में जो बढ़त थी अब नेगेटिव रिटर्न में धीरे धीरे जा रही है। पिछले उनतीस जनवरी से लेके अगर मैं बात कर लूँ आठ फरवरी तक की तो पैंतालीस रुपये बढ़ा था। बीच में गिरावट रही बट तेरह तारीख के बाद वापस से रिकवरी आई। फिर अगेन बीस तारीख के बाद फॉल जो है कंटिन्यू रहा और इक्कीस रुपये के अराउंड अराउंड यहाँ पर जो है गिरावट आ गई है। तो इन चीज़ों के ऊपर आप ध्यान रखो। बट इन सब चीज़ों के बीच यहाँ पर एक अच्छी खुशखबरी भी सामने आ रही है। तो यहाँ पे अगर देखें जो IOCL है, Indian Oil Corporation लिमिटेड जो है वो रिलॉन्च कर रहा है। रिलॉन्च कर रहा है एक टेंडर को। ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन यूनिट यहाँ पर इस सेटअप करने वाला है। यहाँ पे अगर देखें 21 तारीख को भी ये न्यूज़ आई थी बट तब कैंसिल किया गया था। बट वापस से अगर देखें ये पहले भी कई बार डिस्कशन डिस्कशंस इसके ऊपर हो गए हैं, कई बार डिस्कशन यहाँ पर किए गए थे, बट हर बार यहाँ पर इस चीज़ के ऊपर कोई भी फाइनल आंसर नहीं दिया जा रहा था। बट फाइनली आज न्यूज़ आई है IOCL to relaunch tender to set up a green hydrogen production unit. तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर नज़र आ रही है और बिल्कुल 2.4 TRILLION ग्रीन ट्रांजिशन प्लान है यहाँ पर। और ए एमिशन जो है, जो स्टेटस है वो कंप्लीट हो जाएगा। नेट ज़ीरो का इनका प्लान जो है 2070 तक वो है, बट यहाँ पर two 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 thousand forty six के अराउंड अगर आप देखोगे तो एक कम्प्लीटली यहाँ पर यहाँ पर इसे पूरा कर देंगे। तो एक बड़ी न्यूज़ है। तो ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन यूनिट यहाँ पर आ रहा है और बिल्कुल सोर्सेस से न्यूज़ पता चली है। It also plan to set up unit all refineries. तो बिल्कुल यहाँ पर एक बड़ी न्यूज़ है और इसका सीधा सीधा इम्पैक्ट इसके ऊपर पड़ेगा। The company has cancel cancelled its initial tender for the same after it lead to bidders approaching the Delhi High Court. तो दिल्ली हाई कोर्ट में जाने के बाद इन्होंने कैंसिल कर दिया था, बट अभी वापस से ये न्यूज़ आ रही है तो इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या होता है वो देखने लायक होगा। बट अभी के लिए तो मार्केट यहाँ पर अगर देखो नेगेटिव है और 166 के अराउंड तक का एक बड़ा लो भी आज लगा है, तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे वॉल्यूम की। तो वॉल्यूम आज बढ़ा है, काफ़ी लोगों ने बिकवाली भी की तो कई लोगों ने ख़रीदारी भी की होगी। फोर करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू अगर आप देखते हो तो स्टॉक में देखने को मिलता है, चार करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू है। एस्टरडे की अगर बात करें तो एस्टरडे भी थ्री करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को यहाँ पर मिलता है। और वही अगर बात की जाए तो ये जो शेयर है कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी इसमें पॉजिटिव नज़र आते हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की अगर हम बात कर लें तो इसमें 70 परसेंट लोग जो है वो यहाँ पर बाय करने के लिए कह रहे हैं और टेन परसेंट जो लोग हैं स्टॉक में सेल करने के लिए कह रहे हैं और ट्वेंटी परसेंट लोग जो है होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। ओवरऑल जो नंबर्स है वो पॉजिटिव भी नज़र आते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नाइन्टी परसेंट लोग जो है स्टॉक में पॉजिटिव हैं और टेन परसेंट लोग ही हैं जो यहाँ पर टेन परसेंट लोग ही हैं जो सेल करने के लिए कह रहे हैं। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं और नेगेटिव चीज़ यहाँ पर काफ़ी हद तक कम है। तो बिल्कुल यहाँ पर रीलॉन्च के बाद स्टॉक में और बड़ी यहाँ पर बढ़त आ सकती है। तो यहाँ पर हम बात करें IOC के लेवल्स को, तो लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं, किस तरीके से परफॉर्म यहाँ पर हो रहा है। तो ये चीज़ें हमने पहले भी डिस्कस की थी कि ये लेवल जो है टोटली नेगेटिव है। स्टॉक में एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बन रहा है और सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न का अगर ब्रेकडाउन आता है तो स्टॉक में जो फॉल है वो यहाँ पर कंटिन्यू हो सकता है। एग्जैक्टली वही चीज़ हमें देखने को मिली। स्टॉक में अगर आप देखोगे तो डाउन साइड की ओर से काफ़ी अच्छे सपोर्ट है, ऊपर से रेजिस्टेंस था, यहाँ से ये तीन बार रेजिस्टेंस फेस कर चुका है। डाउन साइड की ओर से ऑलरेडी टू से थ्री टाइम्स यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सपोर्ट भी ये ले चुका था। तो इन्हीं अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते बड़े रिटर्न्स भी हमने देखे, बड़े फॉल्स भी देखे। और अभी इसने जब से इस लेवल को ब्रेक किया तब से सस्टेन करके सीधा एक फॉल आ रहा है, कंटिन्यू यहाँ पर हो रहा है। तो अभी के लिए जो यहाँ पर सपोर्ट मिलता है तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जो ये लेवल है 166 के अराउंड और 162 या फिर 163 के अराउंड तक का लेवल, ये लेवल एक आईएमपी रेंज अब बनी हुई है क्योंकि इस पर यहाँ पर थोड़ा इसने होल्ड किया था तो ये लेवल आईएमपी है। तो इस रेंज को भी अगर ब्रेक कर देता है तो स्टॉक में यहाँ से एक फॉल कंटिन्यू हो सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे अगर देखें, अगर ये कंटिन्यू यहाँ पर फॉल बताता है तो डाउन साइड की ओर आएगा वन फिफ्टी फाइव या फिर वन फिफ्टी फोर के अराउंड राउंड। तो ये लेवल भी एक आईएमपी लेवल है। और वही अगर आप देखोगे तो बड़े टाइम फ्रेम पर यहाँ पर वन वीक के टाइम फ्रेम पर जिस तरीके से, जिस स्पीड से रिटर्न यहाँ पर मिले हैं उसके बाद ये सस्टेन नहीं कर पाया है। यहाँ पर आप देखोगे तो जब से यहाँ से ब्रेकआउट मिला है तब से स्पीडली ये ऊपर की ओर गया है, बट रिकवर यहाँ पर सस्टेन नहीं किया है इसने। तो सस्टेन करना ज़रूरी है, तो सस्टेन करने आ सकता है, तब एक बाइंग अपॉर्चुनिटी सबके लिए यहाँ पर रहेंगी। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ बातें हम IOC को लेकर कर चुके हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो जाकर चेकआउट कर लेना। Thank you.